लेकिन केजरीवाल जी कहते थे कि हम कट्टर ईमानदार पार्टी वाले हैं।
कट्टर ईमानदार ये तो दिखा रहे हैं ना। इन्होंने कहा था कि मैं जैसे सरकार अगर मुझे आएगी सबसे पहले मैं शीला दीक्षित को पहली जैसे बनेगा वैसे मैं जेल भेज दूंगा। तो क्या हुआ?
सोनिया गांधी के लिए बोले थे।
सोनिया गांधी को बोला, शीला दीक्षित जब ये बन गए तो शीला दीक्षित को एक आवाज मुंह टेप हो गया था, यही कांग्रेस से साथ लिया। आज कांग्रेस के साथ राष्ट्रीय गठबंधन बना करके, अलायंस बना कर करके आप सत्ता का मजा भोगना चाहते हो और आप कहते हो कि मैं दिल्ली और पंजाब में राज कर रहा हूं, मैं पूरे भारत में राज करूंगा, आने वाले वक्त में मेरी सरकार होगा। क्या इसी तरह से होगा? क्या इसी तरह से होगा कि क्या आप कह रहे हैं कि वो बड़ा मोदी जो है बड़ा चोरी? अरे ठीक है साहब, मोदी जी का हम भी खिलाफत कर रहे हैं कि मोदी जी हारे, bjp हारे, मैं भी कह रहा हूं, लेकिन अगर वो बड़ा चोर है तो आप छोटा चोर बनोगे। चोरी तो चोरी है, चाहे एक रुपया का हो या सौ रुपया का हो, चोरी तो चोरी है। आप कहते हैं कि मैं तो छोटा चोर हूं।
लेकिन केजरीवाल जी कह रहे हैं कि जेल का जवाब वोट से दीजिए आप, लोगों से अपील कर रहे हैं वो दिल्ली के पूरे देश के लोगों से।
जर्नलिस्ट महोदय, आज करप्शन के नाम पे करीब करीब 500 लीडर हमारे जेल के अंदर हैं। अगर जेल का जवाब देना है तो 500 और ये 43 मिलकर के यही लोग बन जाए ना, फिर अच्छे सच्चे जनप्रतिनिधि की क्या जरूरत है। आप जो है आसाराम देखो, राम रहीम देखिए, रामफल को देखिए, बहुत सारे बलात्कारी लोग हैं, वो हो रहा है। लेकिन मैं कहना चाहूंगा कि जनता को जागरूक होना होगा और ऐसे तमाम लोगों के जुमलेबाजी पे नहीं जाना चाहिए, क्योंकि अगर जेल में रह करके ये लड़ना है तो जेल में लड़, रह करके और एक आईएएस बनना है, आईपीएस बनना है, ट्वेल्थ के बाद अगर कॉलेज में एडमिशन लेना है तो उसको तरह तरह के कंपटीशन एग्जाम देना पड़ता है। इन नेताओं को एग्जाम होना चाहिए, इनकी टेस्ट होनी चाहिए। और ये जेल से अपना जो है सत्ता भोगना चाहते हैं तो ये देश के लोकतंत्र के हमें खतरे में है, लोकतंत्र की मजाक उड़ा रहे हैं, संविधान का मजाक उड़ा रहे हैं। और यही केजरीवाल जब जेल से आते हैं, जब इनको इंटरिम बेल मिला है, तब ये बैठ कर करके अब प्रेस का मीडिया से करते हैं तो एक तरफ जो है हमारा ambedkar की फोटो होता है, दूसरी तरफ जो है भगत सिंह की फोटो होता है, और निकलने के बाद कहाँ जाते हैं? हनुमान जी के पास। हनुमान जी की ठीक है, आपकी आस्था है हनुमान जी का, तो क्या आपने बाबा ambedkar को जाकर के पूछा? क्या आपने गांधी जी को जब कोई बात होता था तो राजघाट जाते थे, आप वहां मत्था टेका? क्या आपने भगत सिंह को मत्था टेका? क्या आप पंजाब गए? कहाँ गए? आप गए वही जो सनातन लाना चाहते हैं, वही जो आरएसएस का एजेंडा है, आपका भी वही एजेंडा है। आप भी धर्म और कर्म कर करके नफरत फैला करके राजनीति करना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि 80% मुस-, जो हिंदू का जो वोट है वो हिंदू का वोट मुझे मिल जाए, बाकी लोगों का किसी का मिले या ना मिले। और इसीलिए समय समय पे कभी कश्मीर, कभी पाकिस्तान और कभी इधर उधर की बातें करते हैं, लॉलीपॉप देते हैं, फ्री की बात करते हैं। फ्री कहां से, कहां से? क्या आपके बाप दादा ने कमाया है? क्या आपने कमा के रखा है? क्या आपका सैलरी, आपका पेंशन का पैसा खर्च करोगे? करता है क्या? आप घर शीश में अरविंद केजरीवाल साहब को दिल्ली की जनता 2011-12 से जानती है, मैं उन्हें 2001 से जानता हूँ। वो आदमी पहले सामाजिक काम करने के लिए सोचा कि मैं समाज की सेवा करूँगा, लेकिन ऐसा केचुआ मिला, ऐसा जोक बन गया जिसने दो चेहरा लेके चला। एक कि मैं बहुत ईमानदार हूँ, मैं भ्रष्टाचार खत्म करूँगा, जो भी भ्रष्टाचार करेगा उसको जेल भेज दूँगा, उसके लिए मैं लड़ूँगा, मैं लोकपाल लाऊँगा, मैं स्वराज लाऊँगा। उसके लिए अन्ना हजारे का फायदा लिया गया। और वो कभी बहुत सारे जो सामाजिक कार्यकर्ता थे, मैं भी, डॉक्टर दुआ भी, जो 2009 में पार्टी बनाया था, उसको हमने बस्ते में रख करके कि ठीक है अगर सब लोग मिलकर के अच्छे काम करने के लिए जा रहे हैं तो साथ देना चाहिए, मैंने साथ दिया, तन मन धन तीनों तरह से साथ दिया, लोगों ने साथ दिया। लेकिन जो ये अंदर से छुपा हुआ था, जिस पे ये पर्दा था, जिस पे ये नकाब, जिस पे ये बुर्का पहन रखा था, वो धीरे धीरे खुलने लगा। आज इनके ज़्यादा से ज़्यादा नेता, जो जो टॉप के ये नेता खुद कह रहे हैं, ये सब जेल में है। क्यों उनको जमानत क्यों नहीं हो रहा है? आज इनको इंटरिम बेल, इंटरिम बेल उसे मिलता है जो मुजरिम होता है। अगर ये मुजरिम नहीं थे, मनु सिंघवी साहब ने लगाया था एप्लीकेशन, तो उनको रेगुलर बेल के लिए लगाते। रेगुलर बेल नहीं तो कहते जी साहब हमारे पे केस ही नहीं बनता, मैं तो मुजरिम नहीं हूं, मैंने कोई गलत नहीं किया है, आप दिखाओ, सबूत करो और मुझे जो है ये केस को खारिज कर दो। बहुत सारे केस खारिज होते हैं, तो केस खारिज होता था, लेकिन केस खारिज नहीं हुआ, इनको रेगुलर बेल नहीं मिला, इनको इंटरिम बेल दिया गया है। चूंकि लोकसभा का चुनाव, इन्होंने कहा कि मुझे लोकसभा के चुनाव के वक्त में अरेस्ट किया गया है, मैं एक पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष हूं, कन्वेनर हूं और मैं हेड हूं, मैं दिल्ली का मुख्यमंत्री हूं, मेरा पार्टी की जो है सत्यानाश हो रहा है, ये मेरे पार्टी को खत्म करना चाहते हैं, इसलिए मुझे बेल दिया जाए। तो कंडीशनल बेल पे ये बाहर आए। आने के बाद इन्होंने फिर वही झूठ का पुलिंदा खोल दिया कि मैं इतना दे दूँगा, मैं पूरे भारत को दे दूँगा। तो क्या आप प्रधानमंत्री होने जा रहे हैं? आप एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का चुनाव नहीं लड़ रहे, आप उम्मीदवार नहीं हैं, आप पार्टी के लिए बात कर रहे हैं। और अगर
दस गारंटी दस गारंटी दिया उन्होंने, अब।
दस गारंटी दिया तो दस गारंटी से क्या दो सौ बहत्तर पूरा कर देंगे? दो सौ बहत्तर, दस, दस क्या वो सरकार बनाएगी? क्या इसका मतलब यह है कि केजरीवाल प्रधानमंत्री बनने के लिए ख्वाब देख रहे हैं? तो ये सही नहीं है। उनको दो जून को जेल जाना होगा, उन्होंने क्राइम किया है, उनका अभी शराब का दो चार और केस हुए हैं, अभी जो है बस में इन्होंने रोज एक एक हजार रुपया जो है घपला हो रहा है, ये 500-400 करोड़ का ये भी निकलेगा। उसके बाद में कहते हैं मोहल्ला क्लिनिक, आप जाइए ना मोहल्ला क्लिनिक सब बंद पड़ा हुआ है, दवाइयां नहीं है, मक्खी भिन भिन आ रही है, वो सारे पैसा इन्होंने घपले में खा गए।
तो आप कहते हैं कि मैंने दवाई दी, स्कूल की बात करते हैं तो एक दो स्कूल अच्छा है, बाकी स्कूल सारे की क्या हालत है, आज सारे जगह मच्छर हैं, आज क्या क्या हो रहा है। तो आप आपने दिखाएंगे, आपने एक मॉडल दिखा दोगे, आप एक चीज को दिखा दोगे और कहोगे जी पूरा दिल्ली ठीक है, तो ये ठीक नहीं है। इन्होंने गलत किया है, ये भ्रष्टाचार के नाम पे कि खत्म करना, लेकिन इन्होंने भ्रष्टाचार किया, इनके साथियों ने किया, और यही वजह है कि ये जो है आज बाहर आकर के चाहे कुछ भी तीस मारखा बन जाए, लेकिन फिर इनको जेल जाना होगा।
केजरीवाल जेल से बाहर आ गए हैं, लेकिन दूसरे सीएम हैं हेमंत सोरेन, वो जेल गए तो पहले उन्होंने अपने पद से त्याग पत्र दिया, दूसरा व्यक्ति मुख्यमंत्री बना, लेकिन उनको जमानत नहीं हुई है, ये जमानत पर बाहर आ गए। लोग सवाल उठा रहे हैं कि न्यायपालिका में भी जो है जातिवाद है, भेदभाव है, जिसका जो खामियाजा भुगतना पड़ा है हेमंत सोरेन को।
जर्नलिस्ट मोदी, यही मैंने कहा कि एक तरफ आप, मैं इसीलिए कहा कि सुप्रीम कोर्ट भी कटघरे में खड़ा है। सुप्रीम कोर्ट ने क्या सोचा, इसमें ईडी की क्या कितना फायदा हो रहा है, गवर्नमेंट को कितना फायदा हो रहा है, उसे हमें तो उस पर विचार करने वाली बात है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अगर एक नेता को इंटरिम बेल देता है तो हेमंत सोरेन को भी देना चाहिए, वो भी चीफ मिनिस्टर है, वो भी आदिवासियों का लीडर रहा है। तो आपने भेदभाव कर रहे हैं। आपका 500 नेता जो है वो भी इलेक्शन लड़ सकते हैं, वो भी कहीं ना कोई पार्टी का कोई प्रधान है, कोई हेड है, कोई सेक्रेटरी है, कोई जनरल सेक्रेटरी है, तो वो भी प्रचार करेगा। तो आप उनको प्रचार नहीं करने दे रहे। तो इलेक्शन जो कोलेजियम सिस्टम है, वहां भी स्वर्णवाद, वहां भी ब्राह्मणवाद, वहां भी ऊंचवाद और तानाशाही चल रहा है, और मिल कर करके सब लोग एन के एन प्रकार तरीके से जो बहुसंख्यक 85 से 90% है, उनके हक और अधिकार को मारा जाता है, उनके साथ जो है भेदभाव हो रहा है। तो हम संविधान मान कहां रहे, कहां है? मैं सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से मैं पूछना चाहता हूं कि आप संविधान का अनादर कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? आप जो इक्वलिटी है, जो समानता का जो आर्टिकल 14 से 18 है, आप उसकी मान कर रहे हैं क्या? आप गरीबों को क्या 2 बजे रात में आपने उसका बेल दिया, क्या उनका सुना? 10-10 साल 15-15 साल से जेलों में सड़ रहे हैं, आपने नहीं सुना। लेकिन नेताओं को 2 बजे सुनेंगे और 4 बजे सुनेंगे, रात में सुनेंगे, उनको जो है जमानत देंगे। ये क्या है? क्या कानून 10 तरह का है? कानून एक है तो चाहे राजा हो चाहे रंक हो, हर एक के साथ वही लागू होता है, तब कानून मानेंगे। और कॉलेजियम में आज हम देख रहे हैं कि आज हमारे न्यायपालिका के अंदर सब के सब फॉरवर्ड लोग जो है क्रीम लेयर के तरह से कि नहीं जी गरीबों में कोई पढ़ा लिखा नहीं है, कोई ज़्यादा लॉ नहीं जानता है, तो हम क्या करें, वो जो पढ़ा है हम उन्हीं को लेंगे। तो आप ये मनमानी कर रहे हैं। आप 141 करोड़ में आपको कोई पढ़ा लिखा नहीं दिख रहा है क्या? ambedkar ने जो उन्नीस से जो ये लगातार मेहनत किया है, जिसकी वजह से लोग बहुत आगे आए हैं, क्या उनको मौका नहीं मिलना चाहिए? तो इस तरह का भेदभाव जो हमारे आज कॉलेजियम के सिस्टम से कर रहा है, हमारा न्यायपालिका में एक सवाल उठ गया है, जहां हम विधायिका पे विश्वास नहीं कर रहे हैं, वहां हम न्यायपालिका पे भी विश्वास टूट गया है। वहीं हमारा जो है कार्यपालिका जो भ्रष्टाचार कर करके, दौलत लूट करके और आईएएस आईपीएस जो है पैसा खर्च कर करके, और आईएएस जो 28 साल पढ़ता है, मेहनत करता है, वो फेल हो रहा है और बैकडोर से बिना पढ़े आईएएस बन रहा है। कौन बना? आप जाके पूछिए कि बिरला जो हमारे लोकसभा के अध्यक्ष हैं, उनकी बेटी को आईएएस का उपाधि क्यों दी गई? तो इस तरह का आप डायरेक्ट करना है तो फिर आईएएस का एग्जाम किस बात का, खत्म कर दीजिए। तो इस तरह का ये भेदभाव नहीं चलेगा और हमारे देश को इन लोग बेड़ा गर्क कर रहे हैं। इसके लिए हमें एक जन क्रांति की जरूरत है और जनता को जागना होगा, और जब जागेगा नहीं तब तक उसके हक और अधिकार नहीं मिलेगा। और इसीलिए मैं कहना है कि एएनपी अहरा नेशनल पार्टी के साथ आइए और हक अधिकार और सम और जो है आर्थिक आज़ादी और सामाजिक भागीदारी के साथ भारत को खुशहाल बनाइए।